नमस्कार आप सभी को, Dumdar Stock of the week में आपका बहुत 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 स्वागत है। हम लोग ये यहाँ पे ये देखेंगे, हम लोग यहाँ पे कुछ स्टॉक्स लेके आए हैं जो कि बहुत अच्छा एक प्राइस एक्शन फॉलो कर रहा है। हम लोग अभी वहाँ पे ये देखेंगे कि जो भी स्टॉक्स रहेगा वो पूरा वीक के लिए वैलिड रहेगा, ठीक है। मतलब कोई भी Stock अगर ब्रेकआउट जोन में आ रहा है, ब्रेकआउट कर रहा है, तो हम लोग बाइंग करेंगे और एक सेट ऑफ टारगेट रहेगा with a set of stop loss रहेगा। तो चलिए लेट नहीं करते, सबसे पहले चार्ट में जाते हैं, देखते हैं कौन कौन सा Stock है जो एक अच्छा प्राइस एक्शन फॉलो कर रहा है। हमारे पास जो सबसे पहला Stock है वो है चंबल फर्टिलाइजर, ठीक है। चंबल फर्टिलाइजर को हम लोग देखें कहीं ना कहीं कुछ दिनों से वो डाउन ट्रेंड फॉलो कर रहा है। लास्ट में हम लोग आके देखें कि वो एक कंसोलिडेशन फेज में आ गया है और एक बॉटम क्रिएट कर रहा है। अब जाने के लिए एक बॉटम क्रिएट कर रहा है, एक सपोर्ट ले रहा है। तो हम लोग इसमें देखेंगे 304 के ऊपर यहाँ पे इस लेवल पे एक बॉटम क्रिएट किया है, तो यहाँ पे एक सपोर्ट ले रहा है। तो 304 के ऊपर अगर आया ये, ये Stock 304 के ऊपर आया तो हम लोग इसमें एक बाइंग जोन देखेंगे, बाइंग करेंगे विद टारगेट ऑफ 317.50 से लेके 318 का टारगेट रहेगा और 298 का एक स्टॉप लॉस रहेगा चंबल फर्टिलाइजर में। Second stock of the week है टाटा स्टील। टाटा स्टील इसलिए सिलेक्ट किए क्योंकि बहुत दिन से गिर रहा था, बहुत बहुत टाइम से ये गिर रहा था ये Stock, क्योंकि रॉ मटेरियल का कॉस्ट बहुत बढ़ गया था। तो यहाँ पे हम लोग ये देखेंगे, इसमें एक बाइंग जोन आ रहा है, एक मिनट, यस, एक सपोर्ट क्रिएट किया था। ये जो लाइन है ये अगर आप थ्री आवर्स में देखेंगे, ये अगर थ्री आवर्स में देखेंगे तो यहाँ पे कहीं ना कहीं एक सपोर्ट कम रेजिस्टेंस जोन है। तो यहाँ पे टाटा स्टील आके एक सपोर्ट लिया है। देन हम लोग फिर फिफ्टीन मिनट में जाते हैं, तो हम लोग इस Stock के ऊपर बाइंग करेंगे नाइन ट्वेंटी नाइन के ऊपर, नाइन ट्वेंटी नाइन पॉइंट समथिंग कितना है, nine twenty nine to nine thirty के ऊपर हम लोग इसमें बाइंग देखेंगे। क्यों बाइंग देखेंगे? क्योंकि आप अगर इस लेवल को देखते हैं तो ये जो लेवल था ये एक सपोर्ट का काम किया, देन आफ्टरवर्ड अगेन ये रेजिस्टेंस का काम किया। तो अगर इस लेवल को ब्रेक करके अगर मतलब सस्टेन करता है टाटा स्टील, तो हम लोग एक छोटा स्टॉप लॉस लेके 907 या 910 का आप स्टॉप लॉस ले लीजिएगा with the target of 962 to 963। Third stock of the week है Infosys. Same Infosys demand zone, यहाँ पे फिर आया सप्लाई जोन। तो ये जो सपोर्ट जोन है, ये जो रेजिस्टेंस जोन है, ये क्रूशियल लेवल है। अगर सस्टेन करता है इसके ऊपर, अगर सस्टेन करता है बाइंग करेंगे हम लोग, बाइंग करेंगे समथिंग अराउंड ये लेवल के ऊपर बाइंग करेंगे, 1400 के ऊपर हम लोग बाइंग करेंगे, टारगेट रहेगा 1422 का। स्टॉप लॉस अगर आप लोग ले, लेते हैं तो 1390 का आप लोग स्टॉप लॉस लीजिएगा इन्फोसिस में। Last stock of the week है यूपीएल।
सेम यूपीएल भी सेम इन्फोसिस जैसा क्रिएट कर रहा है। इसमें भी हम लोग देखेंगे अगर ये Stock ऊपर आता है, ये लेवल के अगर ऊपर आता है, आप देखेंगे यहाँ में कहीं ना कहीं सपोर्ट लिया था मार्केट और सेम यहाँ पे कहीं ना कहीं रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो आज मंडे मॉर्निंग में देख लेंगे अगर Stock इसके ऊपर सस्टेन करता है, कहीं ना कहीं हम लोग को एक बहुत अच्छा अपसाइड मिलेगा यूपीएल में। सिक्स सिक्सटी सेवन के ऊपर अगर सस्टेन करता है तो हम लोग टारगेट लेंगे six eighty seven to eighty eight का, स्टॉप लॉस लेंगे, एक छोटा स्टॉप लॉस ले लेंगे six sixty three, six sixty four का। तो आप लोग ये जो भी Stock है आप अपना अपना वॉच लिस्ट में ऐड कर लीजिए, ये आपका मतलब वीक के लिए स्टॉक्स है और कहीं ना कहीं ये एक अच्छा परफॉर्मेंस दे सकता है। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीक, तब तक आप, आप एकदम स्वस्थ रहिए और अच्छा से ट्रेड कीजिए। चलिए bye bye.
Investment in securities market are subject to market risk. Read all the related documents carefully before investing.